नमस्कार दोस्तों, आज हम बना रहे हैं पत्तागोभी की सब्जी। ये सब्जी टिफ़िन के लिए बहुत अच्छी है, टेस्ट में भी अच्छी है, हेल्थ के लिए भी पत्तागोभी अच्छा होता है। बहुत तरीके से बनाते हैं, तो एक तरीका आज हम देख लेते हैं पत्तागोभी की सब्जी बनाने का। चलो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए पत्तागोभी लेना है। इस तरह से कभी भी आ, हरी कलर की पत्तागोभी लेनी है, तो ये ताज़ी होती है, उसमें एक स्ट्रॉन्ग स्मेल नहीं आता है। उसके ऊपर के पत्ते निकाल दो, अच्छे से धो लो और बारीक कट कर लो। कढ़ाई में मैंने तेल डाला है, उसके ऊपर राई चटकने के बाद थोड़ा सा हींग डाल दिया है, कड़ी पत्ते के पत्ते डाल दिए, फिर मैंने हरी मिर्च का क्रश डाल दिया है। उसके बाद डाल दिया है थोड़ा सा लहसुन का क्रश, आपको पसंद है तो अदरक डाल सकते हो, इवन टोमेटो भी आप बारीक कट करके डाल सकते हो। ये अच्छे से फ्राई होने के बाद हम इस पर डाल देंगे सूखे मसाले। इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच धना जीरा पाउडर, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा लाल मिर्च डाल रही हूँ। और ऊपर से डालना है मुझे थोड़ा सा गरम मसाला, एक चुटकी भर, ज़्यादा नहीं, और स्वादानुसार नमक भी डाल देना है। और इसके ऊपर मैंने बारीक कट की हुई पत्तागोभी डालनी है। पत्तागोभी डालते वक्त ध्यान में रखना है, पत्तागोभी कभी भी काटने से पहले ही धोना है, नहीं तो वो क्या हो जाती है, उसमें से जो एस्कॉर्बिक एसिड होता है वो पानी में चला जाता है। इसके लिए कभी भी इसको पहले धोना है, फिर काट लेना है। उसके बाद मैंने चना दाल, आधी कटोरी चना दाल, उसको मैंने चार घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था, वो भी डाल दिया। चना दाल डालने के डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और इसमें प्रोटीन्स भी होते हैं, तो टेस्ट भी अच्छा आता है, हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। लेकिन अभी चना दाल डालनी है तो इसको अच्छे से पकाना है। इसके लिए इसके ऊपर ढक्कन रख के मैं एक सात से आठ मिनट तक पकाती हूँ। बीच में से देखना है कि भाजी हमारी नीचे से जले नहीं। फिर ढक्कन रखने के बाद आप देखिए मेरी सब्जी जो है चना दाल हमारी नरम हो चुकी है, गोभी भी हमारी पक चुकी है। उसके बाद फिर से हम लोग थोड़ा सा थोड़ी देर इसको चला लेते हैं ढक्कन निकाल के, तो एक्स्ट्रा जो वाटर है वो भी निकल जाएगा और हमारी सब्जी अच्छे से तेल छोड़ के पक जाएगी। तो हमारी सब्जी पक गई है। और दोस्तों, आपको मेरा चैनल अच्छा लगता हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel और लाइक का बटन भी दबा दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो इस तरह से मेरी चना दाल डाल के पत्तागोभी की सब्जी तैयार है। टिफ़िन के लिए बहुत अच्छी है, रोटी के साथ, चपाती के साथ बहुत अच्छी लगती है। आप घर पे ज़रूर ट्राई करना पत्तागोभी की सब्जी और मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करना। Thank you.